क्या आपने कभी कर्नाटका का ये फेमस Breakfast khara bhath और नारियल की chutney कभी खाई है? आप इसे आसानी से सिर्फ 15 मिनट में बना सकते हैं। ये Breakfast healthy है और बहुत टेस्टी भी। सबसे पहले कढ़ाई में आप डालें oil और उसी के साथ घी। अब जब ये गर्म हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे काजू। आप काजुओं को रोस्ट करें 1 से 2 मिनट ताकि इसमें हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आए। यहाँ काजू हमारे हो गए हैं तो इसे अब हम निकाल देंगे। उसी तेल में हम डालेंगे urad dal, रोस्टेड chana dal और rai. हमें इसे भी रोस्ट करना है ताकि दालों में हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आए। आप देखें दालें हमारी अच्छे से कुक हो गई हैं। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई अदरक, हरी मिर्च और उसी के साथ कड़ी पत्ता। इसको भी अब आप कुछ समय के लिए भुनें। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए प्याज। प्याज को हमें 1 से 2 मिनट तक रोस्ट करना है ताकि इसमें हल्का ट्रांसलूसेंट इफेक्ट आए। आप इस रेसिपी को कौन सी सिटी या कंट्री से देख रहे हैं मुझे लिखकर ज़रूर बताएं। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई गाजर और french beans. आप अपनी पसंद की कोई भी वेजिटेबल्स इसमें डाल सकते हैं, बस ध्यान रखें आपने उसे बारीक काटा हो। तो यहाँ वेजिटेबल्स मेरी हो गई हैं। अब मैंने डाले हैं मटर। यहाँ मैं फ्रोज़न मटर ले रही हूँ। अगर आप रेगुलर मटर ले रहे हैं तो वो आप गाजर और बीन्स के साथ ही कुक करें। तो बस हमें इसे 2-3 मिनट तक कुक करना है। वेजिटेबल्स बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेंगी क्योंकि हमने इसे छोटा-छोटा काटा है। अब यहाँ मैं डाल रही हूँ सूजी और सूजी को हम वेजिटेबल्स के साथ ही रोस्ट करेंगे। ये आपका बहुत आसान होगा क्योंकि आपको अलग से इसको रोस्ट नहीं करना। तो वेजिटेबल्स के साथ आप इसे 3 से 4 मिनट तक मीडियम हीट पे भुनें। तो यहाँ मैंने सूजी को भून लिया है। अब मैं इसमें डालूंगी बारीक कटे हुए टमाटर और ये डाल के भी हमें 1 मिनट तक इसे कुक करना है। तो यहाँ देखिए सूजी का कलर हमारा हल्का ब्राउन हुआ है, ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इसमें डालेंगे गरम पानी। आप हमेशा khara bhath या upma बनाते वक्त ध्यान रखें, आप पानी हमेशा गर्म डालें। अगर आप ठंडा डाल देंगे तो कई बार इसमें लम्स पड़ सकते हैं। अब हम डालेंगे सॉल्ट, हल्दी पाउडर और red chilli powder, थोड़ी सी चीनी और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। चीनी इसको मीठा नहीं करेगी, इसके सारे टेस्ट को बैलेंस करेगी। तो बस अब आप इसको अच्छे से मिक्स करें और ढक के मैं इसे कुक करूंगी मीडियम से लो हीट पर 2 से 3 मिनट। तो ये हमारा हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे fresh grated coconut उसी के साथ vangi bhath. ये मसाला आपको बहुत आसानी से किसी भी ग्रोसरी स्टोर में मिल जाएगा। अब हम डालेंगे फ्रेश धनिया, काजू और देसी घी। जैसे मैंने आपको बताया, vangi bhath masala आपको कहीं भी बहुत आसानी से मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं मैं इसकी रेसिपी पोस्ट करूं तो मुझे लिखकर ज़रूर बताएं। ये वो इंग्रेडिएंट है जो upma को khara bhath से अलग करता है। इसके साथ सर्व की जाने वाली chutney अब हम बनाएंगे। तो यहाँ मैंने लिया है नारियल, अदरक, हरी मिर्च, लहसुन। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो स्किप कर दें, इमली, उसी के साथ रोस्टेड chana dal, आप चाहें तो मूंगफली भी डाल सकते हैं, जीरा और नमक। अब आप इसमें डालें पानी। तो ये chutney की कंसिस्टेंसी थोड़ी पतली होती है, बट अगर आपको गाढ़ी पसंद है तो आप पानी की क्वांटिटी कम डालें। इसको हम बिल्कुल फाइन होने तक पीसेंगे। तो यहाँ आप देखें ये बिल्कुल परफेक्ट है। इसको अब आप निकालें एक बोल के अंदर और अब आप इसमें डालें पानी। इसके लिए अब हम एक बहुत ही बढ़िया तड़का भी बनाएंगे। तो यहाँ आप देखें ये कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। तड़के के लिए पैन में गरम करें ऑयल, फिर आप इसमें डालें rai, urad dal, हींग और ड्राइड रेड चिलीज। इसको आप कुछ सेकंड्स के लिए भुनें और अब हम इसमें डालेंगे करी पत्ता। तो आपका तड़का बनके तैयार है। आप इसे इमीडिएटली पोर करें अपनी coconut chutney के ऊपर। अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो आपको Instant Rava Idli भी बहुत पसंद आएगी, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी बनती है। उसका लिंक भी मैं यहाँ दूंगी, आप वो भी ज़रूर चेक करें।